Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी strawberry jam. इसे बनाने के लिए एक हेवी बॉटम पैन को लो फ्लेम पर गरम करें। जैम के लिए करीब 800 ग्राम स्ट्रॉबेरीज को रफली चॉप करके पैन में डालें। साथ में 1 कप चीनी को भी स्ट्रॉबेरीज के साथ मिला दें। जैम आपको कितना मीठा पसंद है उस हिसाब से चीनी की मात्रा को कम या ज़्यादा करें। लो फ्लेम पर स्ट्रॉबेरीज और चीनी को एक साथ अच्छे से मिला दें। 3 मिनट में आप देखेंगे चीनी और स्ट्रॉबेरीज में से पानी अलग होने लगा है। इसे लगातार मिलाते रहें, ध्यान रखें ये जले ना। एक स्पैचुला या करची से स्ट्रॉबेरीज के पीसेस को थोड़ा थोड़ा स्मैश करें। पहली उबाल आने पर 2 टीस्पून नींबू के रस को मिला दें। नींबू के रस डालने से चीनी वापस क्रिस्टलाइज नहीं होगा, साथ में जैम में एक खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। अब जैम को मीडियम फ्लेम पर पकाएं। धीरे धीरे जैम का कलर और भी गाढ़ा होने लगेगा, साथ में जैम की कंसिस्टेंसी भी ठीक हो जाएगा। जैम के कंसिस्टेंसी को चेक करने के लिए एक ग्लास प्लेट या ग्लास बाउल में थोड़ा सा जैम को डालें और 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में फ्रीज़ करें। 15 मिनट बाद जैम को फ्रीज़र से निकालें और चेक करें। अगर उसकी कंसिस्टेंसी जेली जैसा हो गया है तो जैम तैयार है। इस जैम को बनाकर रखने के लिए कोई भी आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव की ज़रूरत नहीं है। तो अब गैस को बंद कर दें और जैम को ठंडा होने दें। बहुत ही आसानी से 20 मिनट में strawberry jam बनकर तैयार है। आप इसे कोई भी ग्लास कंटेनर में फ्रिज में 2 से 3 महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। आप भी इस आसान से रेसिपी को फॉलो करके घर पे फ्रेश जैम बनाएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you.